तो भाइयों, आज की इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं कि यदि आप pubg new state में अपनी प्रोफाइल पिक्चर या फिर प्रोफाइल फ़ोटो को चेंज करना चाहते हो तो फिर आप कैसे करोगे। मतलब कि यहाँ पर यदि आप अपना फ़ोटो लगाना चाहते हो या फिर किसी दूसरे का फ़ोटो लगाना चाहते हो तो फिर आप कैसे लगाओगे। भाइयों, pubg new state में आपने Facebook से लॉगिन किया हो या फिर गूगल से या फिर ट्विटर से या फिर ईमेल आईडी से, मैं आपको इन चारों तरीके से बताने वाला हूं कि आप pubg new state में अपनी प्रोफाइल पिक्चर या फिर प्रोफाइल फ़ोटो को कैसे चेंज करोगे। तो भाइयों, आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है, तो इसलिए इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और हाँ, यदि आपको ये वीडियो पसंद आ जाए तो यार प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो भाइयों, सबसे पहले आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा प्रोफाइल का, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे यहाँ पर आपके सामने एक ऑप्शन आ जाएगा सेटिंग्स, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि मेरा यहाँ पर ऑलरेडी फ़ोटो लगा हुआ है, लेकिन मैं अभी आपको चेंज करके दिखाऊंगा। तो सिंपली सबसे पहले मैं उन लोगों को बताता हूँ जिन्होंने pubg new state में ईमेल आईडी से लॉगिन किया हुआ है। तो भाइयों, उनके लिए करना क्या है, सिंपली यहाँ पर जो ये ऑप्शन दिए गए हैं यहाँ से आपको बैक चले आना है। बैक आने के बाद आपको करना क्या है, यहाँ पर ईमेल आईडी मतलब कि जीमेल एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर राइट साइड में ऊपर की तरफ इनकी प्रोफाइल दिख जाएगी, इस पर क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर वो सभी ईमेल आईडी देखने को मिल जाएंगी, लेकिन pubg new state में जिस ईमेल आईडी से आपने लॉगिन किया हुआ था उस ईमेल आईडी को यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो भाइयों, जैसे कि मैं उस ईमेल आईडी को सिलेक्ट कर लेता हूँ, तो भाइयों मेरी यही ईमेल आईडी है तो मैंने इसी को सिलेक्ट कर लिया हुआ है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा मैनेज your Google account, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको फिर से एक बार प्रोफाइल के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा सेट प्रोफाइल फ़ोटो, आपको इस पर क्लिक कर देना है एंड यहाँ पर आपको चूज फोटो के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे यहाँ पर आपको फ्रॉम गैलरी पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको अपने उस फोटो को सिलेक्ट कर लेना है जो फोटो आप pubg new state में लगाना चाहते हो। तो सिंपली जैसे कि मैं यहाँ पर इस वाले फ़ोटो को सिलेक्ट कर लेता हूँ, उसके बाद यहाँ पर आपको एक्सेप्ट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर लिखा दिखाई दे रहा होगा सेटिंग प्रोफाइल फ़ोटो, तो यहाँ पर आपको थोड़ा वेट कर लेना है। उसके बाद आपको फिर से pubg new state को ओपन कर लेना है।
तो भाइयों यहाँ पर आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि मतलब कि जैसे ही आपने वहाँ पर फ़ोटो चेंज किया और तुरंत यहाँ पर आपका फ़ोटो नहीं चेंज होगा, आपको थोड़ा वेट करना है, 10-15 मिनट तक आपको वेट करना है। उसके बाद आप देखोगे pubg new state को ओपन करके तो यहाँ पर आपकी प्रोफाइल फ़ोटो में जो फ़ोटो लगा हुआ है वो चेंज हो जाएगा। तो भाइयों जैसे कि मैंने यहाँ पर इसको ओपन किया हुआ है और यहाँ पर आपको दिख रहा होगा कि अभी भी फ़ोटो चेंज नहीं हुआ है। तो भाइयों अब मैं उन लोगों को बताता हूँ जिन्होंने फेसबुक से pubg new state में लॉगिन किया हुआ है, वो लोग किस तरीके से यहाँ पर अपनी प्रोफाइल पिक्चर को चेंज करेंगे। तो सिंपली उनको भी कुछ नहीं करना है, जिस आईडी से उन्होंने pubg new state में लॉगिन किया हुआ है उसी फेसबुक आईडी में जाकर और यहाँ पर जो उनकी प्रोफाइल पिक्चर होती है फेसबुक में उसको चेंज कर देना है। जैसे ही वो चेंज करोगे सिंपली यहाँ पर भी वो प्रोफाइल पिक्चर उनकी चेंज हो जाएगी। और भाइयों जिन्होंने ट्विटर से लॉगिन किया हुआ है उनको भी कुछ नहीं करना है, जिस आईडी से यहाँ पर pubg new state में उन्होंने लॉगिन किया हुआ है उसी आईडी से उन लोगों को ट्विटर ओपन करना है और वहाँ पर उनकी प्रोफाइल पिक्चर को चेंज कर लेना है। जैसे ही वो लोग चेंज करेंगे तो भाइयों उनकी भी यहाँ पर ये प्रोफाइल पिक्चर चेंज हो जाएगी। तो भाइयों मैंने आपको सब कुछ आसान भाषा में बता दिया। यदि आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो यार प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। तो यार तब तक के लिए बाय।